हाँ नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ बेहतर होंगे और अच्छे से होंगे। तो दोस्तों आज आप लोगों के लिए मैं बात करने वाला हूँ कि जो हम लोगों का SOF के थ्रू जो है एग्ज़ाम होने वाला है लेवल टू का, उस लेवल टू के लिए जो है हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करेंगे और उस में जो है हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में जो है हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि आपका एग्ज़ाम जो है ग्यारह फरवरी को होने वाला है, ये तो तय हो गया है और सारे बच्चों का एडमिट कार्ड भी आ गया है। तो जिन्होंने अभी तक एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किया है, आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा। अब सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि एग्जामिनेशन सेंटर को लेके, जिसका जिसका जहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर है, आप एग्ज़ाम जो भी सेंटर होगा वहाँ पे कम से कम आधे घंटे पहले ज़रूर पहुँच जाइएगा। मान लीजिए कि आपका एग्ज़ाम सेंटर थोड़ा दूर है तो कोशिश कीजिएगा कि आधे घंटे एग्जामिनेशन सेंटर पे पहले पहुंचना ही पहुंचना है। सपोज डेट की गेट खुलने का जो टाइमिंग है वो आठ बजे है, तो आप कोशिश कीजिएगा कि साढ़े सात बजे के करीब करीब आप वहाँ पे पहुँच जाइए, ठीक है। अब अंदर क्या होता है, जैसे ही आप एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर इन करेंगे तो सबसे पहले जो आपके पास एडमिट कार्ड होगा, एडमिट कार्ड में दो सेक्शन होंगे, पहला और दूसरा। तो आपको अलग अलग नहीं करना है, ये जो अलग अलग होगा वो वहाँ पे किया जाएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है, बहुत सारे बच्चे करते हैं कि भैया फाड़ देते हैं कि एक पोर्शन अलग कर देते हैं, दूसरा पोर्शन अलग करते हैं, ऐसी गलती आप लोग मत करना। एडमिट कार्ड को कभी भी जो है अलग अलग नहीं करना है। एडमिट कार्ड कब अलग अलग होगा, आप जब एग्जामिनेशन सेंटर में जाइएगा तो आपका एग्जामिनेशन सेंटर में जो होगा वहाँ पे अलग अलग किया जाएगा, लेकिन आप अपने से कुछ भी मत कीजिएगा, ठीक है। ये दूसरी बात हो गई कि एडमिट कार्ड पे कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, एग्जामिनेशन सेंटर पे आधे घंटे पहले पहुंच जाना है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात हम लोग चर्चा करेंगे कि आपका जब एग्ज़ाम स्टार्ट होगा तो एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले आपको पंद्रह मिनट का समय दिया जाता है ओ एम आर सीट को फिल करने के लिए। तो उस पंद्रह मिनट का यूटिलाइज जो है आप अच्छे से करिएगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, थोड़ा सा हबड़ा जाते हैं, घबरा घबरा जाते हैं, है ना। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं, आपने लेवल वन क्वालिफाई करके लेवल टू आप आए हैं तो जाहिर सी बात है कि आपने लेवल वन को क्वालिफाई किया है, तभी तो आप लेवल टू में गए हैं। तो लेवल वन में जो चीज़ आपने किया था ओ एम आर सीट को अच्छे से फिल किया था, इसमें भी आपको सेम वैसा ही करना है, ओ एम आर सीट को जो है फिल करना है और वो भी अच्छे से फिल करना है। पंद्रह मिनट आपको इसी के लिए दिया जाता है ताकि आप ओ एम आर सीट को जो है अच्छे से फिल कर पाएँ, ठीक है। जैसे ही ओ एम आर सीट को अच्छे से फिल कीजिएगा, वहाँ पे अपना नाम अच्छे से लिखिएगा, अपना रोल नंबर सही से लिखिएगा, अपना जो भी सेक्शन वगैरह है वो अच्छे से लिखिएगा। तो पंद्रह मिनट समय मिलता है और पंद्रह मिनट जो होता है बहुत एनफ होता है। बच्चे पाँच से दस मिनट में करके आराम से बैठ जाते हैं। तो आपको भी ओ एम आर सीट को अच्छे से क्या करना है, फिल करना है और एकदम तसल्ली से बैठ जाना है। चौथा इंपॉर्टेंट बात कि जब आपके पास क्वेश्चन पेपर आएगा तब क्या करेंगे।
आपके पास क्वेश्चन पेपर आएगा, आपको पता है कि क्लास थर्ड और फोर्थ का पेपर पैटर्न अलग होता है और फिफ्थ से लेकर टेंथ का जो पेपर पैटर्न होता है वो अलग होता है। तो क्लास थर्ड और फोर्थ में जो होता है मैथमेटिकल से जो होता है हमारे पास मैथमेटिक्स तीस नंबर का होता है और अचीवर सेक्शन जो होता है वो पाँच क्वेश्चन होते हैं। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले पेपर को अच्छे से पढ़ना है। कोशिश कीजिएगा कि पेपर को कम से कम दो से तीन बार जो है पढ़ा जाए। दो से तीन बार पेपर को क्या करना है, आपको पढ़ना है। कभी-कभी क्या होता है कि जल्दीबाजी में जब हम लोग पेपर को पढ़ते हैं ना, तो आता हुआ क्वेश्चन भी जो है हमसे छूट जाता है, आता हुआ क्वेश्चन भी जो है हम लोग नहीं कर पाते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है। पेपर को कम से कम तीन बार तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, पेपर को तीन बार आपको देखना ही देखना है। तो पेपर को कम से कम तीन बार आप देखिएगा, पेपर को कम से कम आप तीन बार पढ़िएगा, तब जाके चीज़ें जो हैं आपको क्लियर हो पाएंगी। अब ऐसा होगा कि आप, आप जो है पेपर मान लीजिए कि पहले बार में हमने जो पढ़ा वो क्वेश्चन हमको समझ में नहीं आया, तो अब उस क्वेश्चन के चक्कर में नहीं लगना, क्वेश्चन को छोड़ो, आगे बढ़ो, है ना, आगे बढ़ते जाओ। और सबसे पहला कोशिश जो रहेगा आप लोगों का, पेपर उठाते ही कोशिश ये कीजिएगा, कोई सा भी सेक्शन हो, मैथमेटिकल सेक्शन हो या अचीवर सेक्शन हो, जो क्वेश्चन आपको आ रहा है वो क्वेश्चन सबसे पहले अटेंड करने की कोशिश कीजिएगा। सपोज डेट कि आपको पांचवा नंबर क्वेश्चन आ रहा है तो सबसे पहले वही अटेंड कर लीजिए, ठीक है। ऐसा क्या होगा कि मान लो कि आपके पूरे पेपर में मान लो कि दस क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको आते हैं, तो फटाफट उस दस क्वेश्चनों को जब कर लोगे ना तो आपके अंदर एक अलग सी ऊर्जा आ जाएगी, आपके अंदर एक अलग सी पावर आ जाएगी, आपके अंदर एक अलग सी क्या आ जाएगी, एनर्जी आ जाएगी कि आप जो कोशिश करोगे चल भाई दस क्वेश्चन मैंने कर दिया, अब जो है मैं कर सकता हूँ सारे क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, अटेंड करना है। एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर आपको किसी भी प्रकार का हड़बड़ी गड़बड़ी नहीं करना है। एग्जामिनेशन सेंटर में आपको अच्छे से एग्जाम देना है, पूरा फ्री होके जाइएगा, पूरा फ्री होके आपको अपना एग्जाम अटेंड करना है। I hope कि जो भी मैंने ये चार पांच पॉइंट बताया है बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा। और एग्जाम के पहले मैं आप लोगों को एक और वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आप लोगों को और भी कुछ टिप्स एंड ट्रिक दूंगा, ठीक है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।